यूँ तो हमें लगता है कि हम अपने सारे अधिकारों को जानते हैं लेकिन आज हम आप लोगों को बताएंगे कि क्या है वह लाव जिससे जानने के बाद आप सोचने लगेंगे कि अरे यार यह तो हमें पता ही नहीं था जाने अन जाने में ही हमने आज तक इन अधिकारों का लाव नहीं उठाया क्योंकि जनकारी के अभाव में हम बहुत सारे अधिकारों से बंचित रह जाते हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं पेट्रोल पंप पर मिलने वाले उन्च्छा निसुल्क सुविधाओं के बारे में जो सुविधाओं के साथ हमारा अधिकार भी पेट्रोल पंप जहां हर रोज हजारों की तदात में लोग जाते हैं इन सुविधाओं को परदान करना पेट्रोल पंप वालों का करतप है और हमारा अधिकार भी अगर वह इन सुविधाओं को देने से मना करते हैं तो उन पर उचित करवाई भी हो सकती है उनका लाइसेंस भी रद हो सकता है क्योंकि लाइसेंस देने के समय ही सर्तों में यह लिखी जाती है कि अगर वे इन सुविधाओं का लाब वहां आने वाले लोगों को जरूरत पढ़ने पर नहीं देंगे तो उनका लाइसेंस रद्ध कर दी जाएगी तो चलिए जानते हैं अपने उन्चा अधिकारों के बारे में पहली सेवा है मुफ्त हवा इन सुविधाओं में पहली सेवा है मुफ्त हवा ड्राइविंग के तोरान अगर आपको लगता है कि आपकी गाड़ी में हवा कम है तो आप बेजी जग किसी भी पेट्रोल पंप पर करें तो दूसरी सेवा है सुलब सौचाले की बेवस्था अगर आप सणक के द्वारा यात्रा कर रहे हैं और आपको सौचाले को लेकर किसी तरह की इमर्जेंसी आ गई हो तो आप अपनी गाड़ी को किसी भी पेट्रोल पंप पर पार्क कर सकते हैं और वहां सौचाले का इस् सफर के दौरान अगर आपको थोड़ी बहुत चोट लग गई हो तो आप अपने निकट्तम किसी भी पेट्रोल पंप पर जा सकते हैं वहां निसुल्क प्राइमरी ट्रीट्मेंट जैसे मर्रम पट्टी या फिर कुछ दवाईयों का लाब उठा सकते हैं वैसे तो सभी के प सफर के दौरान अगर आपको प्यास लगी हो और आपके पास पानी का बोतल नहीं है तो आप पैसे देकर खरीदने के बजाए किसी भी पेट्रोल पंप से बिना पैसे दिये पानी ले सकते हैं यह हमारा अधिकार और उनका करतब है कि वह लोगों को मुफ्त में पानी पिला पांची सेवा की बात करें तो पांची सेवा है मुफ्त फोन कॉल अगर रास्ते में अचानक आपको किसी को इमर्जेंसी कॉल करनी पड़े और आपका मोवाइल स्विच ओफ हो जाए या आपके पास मोवाइल नहीं हो तो चिंता करने की बात नहीं है आप इस सेवा का किसे टेए वक्त हैं ठेख हो पकरन और रेट की पालटी का इस्तमाल कर सकते हैं वह भी बेज जीजग्त इस्तमाल कर सकते हैं जोसे आसानी से आप आज पर नियंत्रन कर सकते हैं वहां हर वक्त fire safety device मочь मौजूद रहता है जिसका कईी भी निसुलग इस्तमाल किया जा सकता है इन 6 सुविधाओं की जनकारी रखना हम सबों को अनिवार्ज है सफर में इन सुविधाओं का कभी न कभी किसी न किसी को जरूरत जरूर पड़ती है ऐसे में जनकारी ही सबसे बड़ा बचाव सावित होता है कहा भी जाता है जागरूक बनिये आगे बढ़िये लाइब सिटीज के लिए गोविंद की रिपोर्ट